नमस्कार दोस्तों, फ्रेंड्स, मैं जानता हूं कि सभी के मन में एक ही प्रश्न उठ रहा है, आखिरकार ट्रेनें कब Start होगी? क्योंकि मोदी जी ने कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए Railway को नोटिस जारी कर सभी ट्रेनों को 14 अप्रैल तक स्थगित किया था। परंतु क्या lockdown के बाद भी इन ट्रेनों का संचालन होगा या नहीं, जानिए सच्चाई। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक कर देना। चलिए वीडियो को Start करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि Railway ने 15 अप्रैल को अधिकांश ट्रेनों को चलाने की बात कही है और साथ में ये ट्रेनें कहाँ कहाँ पे रुकेगी और क्या-क्या नियम और कायदे होंगे, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। यदि आप बीमार हैं तो ट्रेन के अंदर सफ़र नहीं कर सकते, आपको स्क्रीनिंग करके ट्रेन में बैठने की अनुमति दी जाएगी। और जिस ज़िले में एक भी मरीज वहां पे पाया जाता है तो किसी भी हाल में कोई भी ट्रेन वहां पे नहीं रुकेगी। Railway अधिकारियों ने सभी 15 अप्रैल को चलने वाली ट्रेनों को मुस्तैद कर दिया और साथ ही उन्हें केवल केंद्र सरकार की हरी झंडी का इंतजार है। साथ ही इसमें से इंडिया में चलने वाली 100 फीसदी में से 80 फीसदी ट्रेनों को चलाने के लिए आदेश दिए गए, जिसके अंदर राजधानी, शताब्दी, दुरंतो, सुपरफास्ट, मेल और पैसेंजर ट्रेनें शामिल है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक कर देना। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद।